एवरीवन, आप लोगों का स्वागत है मेरे एक और वीडियो में। आज का जो टॉपिक होने वाला है वो होने वाला है बिहार लेखपाल भर्ती 2024 और BSPHCL junior accountant clerk के लिए अकाउंटेंसी का जो पेपर है जिसमें हम सब 50 मार्क्स करेंगे, मतलब 100 मार्क्स का आपका जो एग्जाम होने वाला है, दोनों एग्जाम की बात कर रहा हूं मैं, उनमें से 50 मार्क्स आपका अकाउंटेंसी का रहेगा, इसलिए अकाउंटेंसी बहुत ही महत्वपूर्ण है। इस वाले वीडियो से जरूर क्वेश्चन रहने वाले हैं, तो अकाउंटेंसी का ये सेट नंबर 12 होगा। चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। इस वाले वीडियो में हम सब पढ़ने वाले हैं accounting standards. चैप्टर का क्या नाम है? लेखांकन मानक या accounting standards. ठीक है, ये क्यों बनाया गया, किस लिए बनाया गया, अंतर्राष्ट्रीय accounting standards क्या कहता है, भारत के accounting standards क्या कहते हैं, यहाँ से बार बार प्रश्न पूछा जाएगा। ये वाला वीडियो के बाद जो अगला सेट 13 आएगा उसमें इसी वाले चैप्टर का एमसीक्यूज रहेगा। ठीक है, तो चलिए पहले क्वेश्चन से शुरुआत करते हैं। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे और एक लाइक कर लेंगे। सब बोले हिंदी और इंग्लिश दोनों में रहना चाहिए, तो मैं ऑलमोस्ट 90% इसका इंग्लिश भी कर दिया हूं। पहला नंबर, लेखांकन मानक प्रमाप क्या है? What is meaning of accounting standards? तो लेखांकन मानक एक कानून स्थापित रीति रिवाज, व्यापार में हुए लेन देन को लिखने और उन्हें प्रस्तुत करने में एकरूपता को दर्शाता है। मेनली क्या है कि पहले जो हुआ करता था अकाउंटिंग, वो एक कागज में नोट डाउन कर लिया जाता है, जिसको कच्चा चिट्ठा आप बोल सकते हैं, ठीक है ना। तो कच्चा चिट्ठा में लिख लिया जाता था, लेकिन क्या पूरे साल का वो लिख पाएगा? कच्चा चिट्ठा में लिख भी लेगा तो क्या एक जगह समेटे रहेगा? नहीं रहेगा, ठीक है, इधर उधर हो जाएगा। और उसका कोई भी मतलब अगर किसी को टैक्स भी लेना हो तो वो कच्चा चिट्ठा क्या दर्शाएगा? कुछ नहीं दर्शाएगा। इसलिए बहुत सारे कंट्री द्वारा मिलकर लेखांकन मानक प्रमाप को लाया गया, जो कि ये स्थापित करेगा कि अकाउंटेंसी पे जो लॉ लगेगा उसी को समझ लीजिए बोलता है लेखांकन मानक प्रमाप यानी accounting standards. ठीक है, तो accounting standards is a mode of conduct impose by custom law और professional body for the benefit of public accountants and accountants generally. ठीक है, यानी लेखांकन मानक एक ऐसा कानून है जिसके तहत जो भी लेन देन होगा, जो भी प्रस्तुतिकरण होगा, उसका एक कुछ नियम या कानून रहना चाहिए। इसी को बोलते हैं लेखांकन मानक प्रमाप। यानी accounting standards जो होगा ये एक नियम है, एक कानून है। किसका कानून है? तो अकाउंटेंसी का कानून है, लेन देनों पे स्थापित करने वाला कानून है। ठीक है, इजी वे में समझ गए। चलिए आगे बढ़ते हैं। चलिए सेकंड क्वेश्चन है, लेखांकन मानकों को संशोधित किया जाए तो उसे क्या कहते हैं? मान लेते हैं आप accounting standards, देखिए कानून जब भी बनता है तो एक ही तरीका का तो कानून नहीं रहेगा, ठीक है, तो इसको कभी-कभी बदलने की आवश्यकता भी होती है समय के अनुसार, ठीक है, टाइम के अनुसार इसको बदला जाता है। तो जब आप अकाउंटिंग के रूल को बदलते हैं यानी accounting standards के रूल को बदलते हैं तो इसको क्या कहा जाता है? तो accounting standard amendment is called, इसको बोलते हैं क्या? सामान्य स्वीकृत लेखांकन सिद्धांत यानी generally accepted accounting principle, GAAP। Full form याद रखेंगे, ये भी पूछा जा सकता है।
यानी नॉर्मल लॉ अगर हम सब कॉन्स्टिट्यूशन में बदलते हैं तो देखिएगा लिखा होगा कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट बिल, है ना, तो वो हो गया कॉन्स्टिट्यूशन का। लेकिन यहाँ पे अकाउंटिंग की बात कर रहे हैं तो अकाउंटिंग का जब भी हम सब कोई भी कानून लॉ वगैरह बदलेंगे, ठीक है, तो उसको बोलते हैं, उसको क्या बोलते हैं, generally accepted accounting principle, G A A P। चलिए उसके बाद तीसरा देखते हैं, लेखांकन की उचित परिभाषा विशेषता सहित क्या हो सकता है, मतलब including characteristics, what is the definition of accounting standard, यानी ये जो लेखांकन स्टैंडर्ड का परिभाषा जो होता है इसकी विशेषता क्या है, what is the characteristic, ठीक है, स्पेशलिटी क्या है। तो चलिए देखते हैं हम सब इसकी विशेषता के ऊपर हम सब बात करते हैं। पहला, नीति प्रलेख होते हैं, आर द पॉलिसी डॉक्यूमेंट्स, यानी कुछ कानूनी है, कुछ पॉलिसी के डॉक्यूमेंट्स के बेनिफिट पे ये बनता है ACCOUNTINGSTANDARDS. दूसरा, जो प्रमाणिक लेखांकन विशेषज्ञ बॉडी द्वारा निर्गमित किए जाते हैं, ये ऐसे नहीं है कि ACCOUNTINGSTANDARD आराम से किसी के द्वारा जारी किए जाते हैं, नहीं, issued by the recognise expert accounting body, जो कि अकाउंटेंसी में एक्सपर्ट है, ठीक है, और खास करके कुछ संस्था से जुड़े हुए हैं, वही इसको क्या करते हैं, इसको रिकॉग्नाइज करते हैं, इसको इशू करते हैं। तीसरा, इसका संबंध, इनका संबंध विभिन्न लेखांकन व्यवहार तथा घटनाओं को मापने तथा उनको दर्शाने से होता है, ठीक है, relating to various aspect of measurement, treatment and disclosure of accounting transaction and events, यानी ये सारा जितना भी लेखांकन व्यवहार होता है, जितना भी घटना होता है, ट्रांजैक्शन वगैरह होता है, उसको दर्शाने का काम करता है ACCOUNTINGSTANDARDS कि ये किस श्रेणी में आएगा। अभी लास्ट में हम सब बहुत सारे श्रेणी भी देखने वाले हैं कि एक्चुअल में ACCOUNTINGSTANDARD से कहां से और ज्यादा प्रश्न बनेंगे। लेखांकन मानकों के उद्देश्य क्या है, what is the objectives और पर्पस ऑफ ACCOUNTINGSTANDARD. तो AS जो लिखा रहेगा उसको ACCOUNTINGSTANDARD बोलेंगे, ठीक है। अभी हम सब आगे जानेंगे तब आपको ये पूरा कहानी समझ में आएगा, मतलब लेखांकन मानक लाया क्यों गया है, ठीक है, इसका पर्पस क्या है, ACCOUNTINGSTANDARDS क्यों लाया गया। तो पहला, वित्तीय विवरण को तैयार किया जा सके, टू प्रिपेयर फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स। दूसरा है, और सामान्य लेखांकन व्यवहार की प्रभाव को दूर करना, to remove all effective unequal accounting behaviour. तीसरा है, वित्तीय विवरण को विश्वसनीय तथा तुलनीय बनाना, ठीक है, to make financial statement trusted and comparability, यानी तुलनीय बनाना, तुलनात्मक बनाना। जब तक आप तुलनात्मक नहीं करेंगे तब तक आपको विवरण का पता कैसे चलेगा, ठीक है। तो AS का मतलब क्या है, तो AS में बहुत सारे 32 AS भारत में दिए गए ACCOUNTINGSTANDARD, इसमें अलग अलग प्रकार के आ, सारा जितना भी अकाउंटिंग टर्म्स होता है वो दिया गया है, जो कि हम सब देखेंगे। अगर आप पूरे टर्म्स ना लिखने के बजाय आप सिर्फ AS 1 लिख देंगे तो काम चल जाएगा, इसलिए लेखांकन मानक बनाया गया है, ठीक है, ACCOUNTINGSTANDARDS बनाया गया है। चलिए चौथा क्या फायदा होगा इसको बनाने से, आकांक्षकों के कार्य में सहायता करेगा, to help auditor in work, ठीक है। तो इतना बात होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। इंडिया और इंटरनेशनल दोनों के लेखांकन मानक यानी ACCOUNTINGSTANDARDS के बारे में जानेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले अंतरराष्ट्रीय लेखांकन मानक इंटरनेशनल ACCOUNTINGSTANDARDS क्या है, ये क्यों लाया गया, तो लेखांकन सिद्धांतों तथा व्यवहारों में जो अकाउंटिंग प्रिंसिपल है, थोड़ा मैं इसको इंग्लिश कर देता हूं, अकाउंटिंग प्रिंसिपल है, ठीक है, तथा व्यवहारों में एकरूपता लाने के लिए, ठीक है, एक यूनाइट लाने के लिए 29 जून 1973 को नाइन कंट्री द्वारा नौ देशों के 16 लेखांकन निकाय यानी अकाउंटिंग बॉडीज द्वारा, नौ देशों की अकाउंटिंग बॉडीज द्वारा एक एग्रीमेंट होता है जिसके फलस्वरूप एक संगठन बन के आया, एक कमेटी बन के आया जिसका नाम था इंटरनेशनल ACCOUNTINGSTANDRADS कमेटी। ठीक है, इसका हेडक्वार्टर्स लंदन में है, तो डायरेक्ट क्वेश्चन भी आ सकता है। इंटरनेशनल ACCOUNTINGSTANDRADS कमेटी का हेडक्वार्टर्स कहाँ है? तो हेडक्वार्टर्स लंदन में है। ठीक है, तो अंतर्राष्ट्रीय लेखांकन मानक यानी इंटरनेशनल ACCOUNTINGSTANDRADS ये कब बनाया गया? 29 जून 1973 को नौ देश के 16 अकाउंटिंग बॉडीज द्वारा। ठीक है, अलग अलग कंट्री के 16 अकाउंटिंग बॉडीज द्वारा ये बनाया गया। सब में एक समझौता हुआ और इसके बीच निकल के आया इंटरनेशनल ACCOUNTINGSTANDRADS कमेटी जिसका हेडक्वार्टर्स लंदन में है। तो इंटरनेशनल ACCOUNTINGSTANDRADS कमेटी के फाउंडर कंट्री कौन कौन से थे? अमेरिका, कनाडा, ब्रिटेन व आयरलैंड, एक ही में अकाउंट कर लीजिए, Australia, France, Germany, Japan, Mexico और नीदरलैंड। ठीक है, सभी कंट्री ने दस, 10 अक्टूबर 1977 को एग्रीमेंट पर सिग्नेचर किया और ये बनकर आया इंटरनेशनल ACCOUNTINGSTANDRADS कमेटी। अब बात करते हैं कि भारत में ACCOUNTINGSTANDRADS कब आया। चलिए नेक्स्ट, इसमें अब तक यानी इंटरनेशनल ACCOUNTINGSTANDRADS कमेटी में 41 अंतर्राष्ट्रीय लेखांकन मानक है। भारत में 32 ही है, तो हम सब भारत वाला पढ़ेंगे, यहां से नहीं पूछेगा प्रश्न कि 41 में क्या क्या रूल बनाए गए हैं, यहां से नहीं पूछने वाला है। तो स्टैंड, ACCOUNTINGSTANDRADS एक प्रकार का ये दर्शाता है कि इसमें इस बात की व्याख्या की गई है। ठीक है, अब चलिए देखते हैं हम सब भारत में लेखांकन मानक क्या है। ACCOUNTINGSTANDRADS इन इंडिया, तो 1977 में यानी 1977 में भारत में एक इंस्टीट्यूट आता है, institute of chartered accountants of India यानी चार्टर्ड लेखाकार संस्था ने एक लेखांकन मानक बनाया जिसका नाम था अकाउंटिंग स्टैंडर्ड बॉडी की स्थापना की, बोर्ड की स्थापना की 1977 में। ठीक है, तो भारत में जो है ACCOUNTINGSTANDRADS लाया गया। अब ये ऑफिशियली बन गया कब, यानी कानूनी रूप से कब बन गया? ठीक है, पहले लोग इसको इग्नोर कर देते थे या फिर मैं बताया ना आपको क-, कच्चा चिट्ठा वगैरह का यूज कर लेते थे, लेकिन इसको प्रॉपरली रूल बनाया गया भारतीय कंपनी अधिनियम, अ, 1919 की धारा 211 के तहत। इसके अनुसार क्या कहता है कि जो भी फिनेंशियल स्टेटमेंट है, फिनेंशियल विवरण, वित्तीय विवरण का मतलब हो गया फिनेंशियल स्टेटमेंट को अगर लेखांकन मानक के अनुसार जो भी भारत द्वारा ACCOUNTINGSTANDRADS बनाया गया है, अगर कोई संस्था नहीं मानती है, ठीक है, कोई आंकन मतलब कोई संस्था नहीं मानती, कोई फर्म नहीं मानती है, तो ऑडिटर जो होगा इसके ऊपर रिपोर्ट लिख सकता है। ठीक है, इवन इसका कानूनी प्रक्रिया है। तो ACCOUNTINGSTANDRADS के बारे में मैं आपको क्या बताया, ये एक्चुअल में कानून है। किसके ऊपर कानून है? तो लेखांकन यानी अकाउंटिंग के ऊपर कानून है। कुछ रूल तो होगा ना किसी चीज का कि आप अपने मनमाने ढंग से तो नहीं कर पाएंगे। ठीक है, तो लेखांकन मानकों का अनुपालन, ACCOUNTINGSTANDRADS इसी को बोलते हैं कि आपको अब मानना पड़ेगा, अगर नहीं मानेंगे तो इसके ऊपर आपका कानूनी प्रक्रिया होगा, चाहे आप संस्था हो, चाहे आप एकाकी व्यापार कर रहे हो, ठीक है, कोई फर्म चला रहे हो, उससे कोई मतलब नहीं है। यहाँ पे ऑडिटर जो होगा वो रिपोर्ट कर सकता है।
चलिए, भारत में 32 ACCOUNTINGSTANDARDS बनाए गए। भारत में लेखांकन मानक कितने बनाए गए? 32, ठीक है। According to Institute of Chartered Accountants of India there are 32 ACCOUNTINGSTANDARDS, 32 मानक तैयार किए गए। इसी मानक को बोलते हैं, जैसे AS1 ACCOUNTINGSTANDARDS, इसका मतलब हो गया। तो AS1 आया 1979 में। इसमें सबसे पहले क्या व्याख्या की गई? डिस्क्लोजर ऑफ अकाउंटिंग पॉलिसी, ठीक है, लेखांकन नीतियों का प्रकटीकरण किया गया, क्या रूल होंगे, क्या रेगुलेशन होंगे, ये AS1 में दर्शाया गया। अब देखिए, कोई भी कंपनी अगर ये AS1 लिखना भूल जाएगी तो उसके ऊपर कानूनी प्रक्रिया होगी, यही मैं आपको बताना चाह रहा था। दूसरी बात, इसमें फायदा क्या हुआ? देखिए, अब क्या होगा कि जब भी कंपनी कोई चीज तैयार करेगी तो उसमें जो अकाउंटिंग पॉलिसी के बारे में जब भी बात करेगा तो वहां पे अकाउंटिंग पॉलिसी नहीं लिख करके लिख देगा AS1, तो लोग समझ जाएगा अकाउंटिंग पॉलिसी, ऑडिटर लिख देंगे क्या AS1, तो उसका मतलब क्या हो गया, लेखांकन नीति का प्रकटीकरण इसमें किया गया है, यानी डिस्क्लोजर ऑफ अकाउंटिंग पॉलिसी किया गया है। बात समझ में आ रहा है? ऐसा कितना है, 32 स्टैंडर्ड्स है, ठीक है, 32 स्टैंडर्ड्स है, जिसको इस वाले वीडियो में हम सब कवर नहीं करते हैं, अगला वाला वीडियो में कवर करेंगे, तब आपको अच्छे ढंग से समझ में आएगा। AS1 का मतलब आप समझ गए, अकाउंटेंसी, ACCOUNTANCY STANDARDS 1। इस, ये एक क्या संकेत दिया गया कि अकाउंटेंसी स्टैंडर्ड 1 में, यानी AS1 में क्या दिया गया है, लेखांकन नीति का प्रकटीकरण किया गया है, डिस्क्लोजर ऑफ अकाउंटिंग पॉलिसी लाया गया है, 1979 में लाया गया था। तो इसी तरह 32 हम सबको देखना है और 32 याद रहना चाहिए, इसलिए बार बार रिवीजन करेंगे। तो अगले वाले वीडियो में हम सब ए इस वाले सीरीज से AS1 से लेकर के AS32 तक, जो कि सुबह आपको 9 से 10 बजे के बीच में वीडियो मिल जाएगा, आप सब देख लेंगे, ठीक है। इतना ही रहने देते हैं इस वाले वीडियो में, आराम से समझने का प्रयास करें। सेट 13 में हम सब AS1 से AS32 तक कर लेंगे और सेट 14 में जो है उसमें हम सब क्या कर लेंगे, ऑब्जेक्टिव इस वाले चैप्टर का कर लेंगे, ठीक है। चैनल पे नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे और एक लाइक कर लेंगे। और आपके लिए जो B S P S C L junior accountant clerk की तैयारी कर रहे हैं, ठीक है, हमारे चैनल पे, उनके लिए खास न्यूज है कि आज रात 10 बजे और 10:45 में हम सब हिस्ट्री से शुरुआत कर रहे हैं जीके का। तो आधुनिक इतिहास यानी मॉडर्न हिस्ट्री से आप शुरुआत कर रहे हैं, तो मॉडर्न हिस्ट्री का अगर आपको लाइव क्लास करना हो तो आज रात 10 बजे आप सब तैयार रहेंगे। ऑल द बेस्ट, ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।